दोस्तों, कैंसर और ब्रेन ट्यूमर ये दो ऐसे शब्द हैं जिसका नाम सुनते ही हम डर जाते हैं, और जब ये आपके आस पड़ोस में किसी को होता है या आपके रिलेटिव में किसी को होता है तो शायद ये उसकी ज़िंदगी का सबसे खराब खबर होता है। दोस्तों, कैंसर एक बहुत ही भयानक बीमारी है जिसका इलाज भी बहुत कॉस्टली है। बहुत लोग तो इसे अफोर्ड भी नहीं कर पाते हैं, इसका इलाज भी नहीं कर पाते हैं, इसके कारण उनकी मृत्यु हो जाती है। और वैसे भी कैंसर जब शुरुआती स्टेज में पता चलता है तो इसका इलाज भी संभव कुछ हद तक है, और ये जब लास्ट स्टेज में चला जाता है तो फिर इसका इलाज कर पाना भी मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, कैंसर क्या होता है और क्यों होता है, इसके क्या लक्षण होता है, जानेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो को आप पूरा देखिए और अगर नए हैं तो आप हमारे चैनल we medical fact को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पर देखते हैं, इंस्टाग्राम पर हमें देखते हैं तो प्लीज़ वहाँ भी हमें फॉलो कीजिए। आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और हम सबसे पहले बात करते हैं कि कैंसर होता क्या है। तो दोस्तों, कैंसर कोशिकाओं का एक रोग होता है। जब कोशिकाएं अनियंत्रित तरीके से बढ़ती ही रहती है तो ये आसपास के स्वस्थ ऊतकों को प्रभावित करती है और वहाँ उसको खराब कर देती है, और ये आपके शरीर पर कहीं पर भी ट्यूमर बना सकती है, गांठें बना सकती है और यही आगे चलकर कैंसर हो जाता है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि हर ट्यूमर या हर गांठ आपके शरीर में कैंसर ही होता है, लेकिन ज़्यादातर ट्यूमर और गांठ अगर अनियंत्रित तरीके से बढ़ती ही रहती है, उसमें स्वेलिंग, दर्द, उसमें से कुछ पानी जैसा, मवाद जैसा निकलता है, तब वो कैंसर हो सकता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे ये कैंसर कितने तरह का होता है। दोस्तों, कैंसर के बहुत सारे प्रकार होते हैं, ये कम से कम एक सौ तरह के होते हैं। किसी को लंग कैंसर यानी फेफड़ों का कैंसर, किसी को मुंह का कैंसर, गले का कैंसर, breast cancer इत्यादि ऐसे बहुत सारी कैंसर होती है जो लोगों में देखी जाती है। लेकिन सबसे आम जो होती है दोस्तों, ब्लड कैंसर, मुंह का कैंसर और breast cancer, ये कुछ कैंसर्स होती हैं जो बहुत ही आम होती है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि ये होता क्यों है। दोस्तों, इसके होने के बहुत सारे कारण होते हैं। इसमें सबसे पहला कारण है दोस्तों, लोगों की गलत खान पान। दोस्तों, आजकल बहुत सारे लोग शराब पीते हैं, अल्कोहल अधिक मात्रा में लेते हैं, जो कैंसर का कारण होता है। सिगरेट जो लोग पीते हैं उसे लंग का कैंसर हो सकता है। तंबाकू जो लोग खाते हैं उसको मुंह का कैंसर हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों, खान पान में भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें आजकल बाजार में मिलती है जिससे कैंसर होने का खतरा रहता है, जैसे कि कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक, इन सब में दोस्तों केमिकल डाला जाता है जो आपको कैंसर करा सकता है।
साथ ही दोस्तों पिज्ज़ा, बर्गर ये ऐसे खाने होते हैं जो कई दिन तक बनाकर रखा जाता है, उसके बाद आपको खिलाया जाता है, तो इससे भी कैंसर होने का खतरा ज़्यादा रहता है। दोस्तों अपने खान पान को आप ठीक करें, स्वस्थ खाएंगे तो अवश्य स्वस्थ रहेंगे। और दोस्तों कैंसर का जो एक मेन कारण होता है वो जेनेटिक भी होता है। अगर आपके खानदान में किसी को कैंसर हुआ है तो भी आपको कैंसर होने का खतरा ज़्यादा रहता है। इसलिए समय समय पर आप अपने डॉक्टर से अवश्य मिलें। अगर ऐसा कोई लक्षण आपको देखने को मिलता है, ऐसा कोई अनियंत्रित गांठें आपके शरीर में देखने को मिलता है तो आप अपने डॉक्टर को जरूर बताएं। दोस्तों अब हम लास्ट में बात कर लेते हैं कि कैंसर के क्या लक्षण होते हैं। अगर कैंसर किसी को हो जाता है तो उसके क्या लक्षण देखने को मिलता है। दोस्तों अगर आपको मुंह का कैंसर होता है तो आपके गले में टॉन्सिल बहुत ज़्यादा दिन तक रह सकती है, साथ ही आपको बोलने में भी दिक्कत हो सकती है, आपका आवाज़ भी बैठ जाता है। अगर ये दो सप्ताह से ज़्यादा तक होता रहे तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। दूसरा दोस्तों breast cancer में जो होता है, ब्रेस्ट में आपको दर्द हो सकता है, आपके निप्पल में गांठें बन सकती है और ये धीरे धीरे बढ़ सकती है। आपके दोनों निप्पल का साइज छोटा या बड़ा हो सकता है। दोस्तों अगला लक्षण होता है, अगर आपको शौचालय करते समय बहुत ज़्यादा समय लग रहा है, आपका स्टूल पास नहीं हो रहा है और ये लंबे समय तक चल रहा है, तो हो सकता है कि ये कैंसर का लक्षण आपको हो। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपके स्टूल पास होते समय उसमें लगातार खून आ रहा होता है तो भी कैंसर का ये लक्षण हो सकता है। दोस्तों आपके त्वचा पर, आपके स्किन पर घाव हो जाते हैं जो बहुत लंबे समय तक बने रहते हैं। इसके साथ ही छोटे छोटे तिल और गांठें बनने लगती हैं और जब ये धीरे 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 बढ़ने लगती है तो भी ये कैंसर का लक्षण हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों आपको लंबे समय तक बुखार भी हो सकता है, ये भी कैंसर का लक्षण हो सकता है। आपके शरीर में कहीं पर भी सूजन हो रहा है और वो बहुत ज़्यादा समय तक सूजन बना हुआ है आपके शरीर में, तो ये कैंसर का लक्षण हो सकता है। दोस्तों इसके अलावा बहुत सारे कैंसर के लक्षण हो सकता है। अगर आपको पहले से पता है तो कमेंट जरूर कर दें ताकि जिसको नहीं पता है वो भी जान पाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि टॉपिक आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर ऐसे ही वीडियो और आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक ऐसे ही नए टॉपिक के साथ। आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.